तो हेलो बच्चों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का अच्छे एवं संपूर्ण शिक्षा देने के एकमात्र स्थान Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, हम बात कर रहे हैं अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के बारे में, और लास्ट क्लास में हमने अपना यूनिट नंबर टू, यूनिट नंबर टू हमारा जो निर्देशांक ज्यामिति, इसको हमने कंप्लीट कर लिए थे। आज की इस क्लास में हम अपने नेक्स्ट यूनिट पर बात करने वाले हैं, थर्ड यूनिट पर बात करने वाले हैं। जो हमारा अगला अध्याय आता है अध्याय आठ, वो यूनिट नंबर तीन के ही अंतर्गत आता है। और यूनिट नंबर तीन हमारा क्या है, वाणिज्य गणित, कॉमर्शियल मैथमेटिक्स है। और इस कॉमर्शियल मैथमेटिक्स में मात्र आपको एक ही चैप्टर पढ़ने के लिए मिलता है, जो कि आता है हमारा अध्याय आठ बैंकिंग एवं कराधान। और जैसे कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी वाले ही क्लास में बता दिया था कि अध्याय आठ से हमेशा आपको सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। दो जो प्रश्न रहेंगे वो आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे और एक जो क्वेश्चन रहेगा आपका व्याख्यात्मक रहेगा, जो कि पांच नंबर के लिए पूछे जाएंगे। तो टोटल में अगर बात करूं तो यहां से आपको तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे और नंबर होंगे आपके सात। तो चलिए आ जाइए मेरे साथ जुड़ जाइए और आज की इस बेहतरीन क्लास को हम बहुत ही खूबसूरत अंदाज में स्टार्ट करते हैं। देखिए, तो हमारा जो मिशन चल रहा था उस मिशन का नाम क्या है, छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा मिशन 2023, जहां पर मैं आप सभी लोगों को कक्षा 10वीं विषय गणित को पढ़ाता हूं। और आज का जो हमारा अध्याय होने वाला है अध्याय आठ, अध्याय आठ का नाम क्या है, बैंकिंग एवं कराधान। बैंकिंग एवं कराधान के आज हम भाग एक के बारे में पढ़ने वाले हैं, जहां पर मैं आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ हम यहां पर एक नंबर वाले क्वेश्चन की भी तैयारी करने वाले हैं। तो जितने भी एक नंबर वाले क्वेश्चन की तैयारी करना है आज ही कर डालेंगे। जो भी क्वेश्चन बनेगा वो इसी वीडियो से ही होने वाला है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट जो मैं बताने वाला हूं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हर एक बातों को एकदम नोटिस करते हुए चलना, नोट डाउन करते हुए चलना, बिल्कुल अपने कॉपी पर लिखते हुए चलना। चलिए, तो डायरेक्टली हम क्वेश्चन पे आने से पहले मैं आपको कुछ बताने वाला हूं, कुछ खातों के बारे में बताने वाला हूं, ठीक है। तो देखिए, आपके पूरे सिलेबस में तीन प्रकार के खातों के बारे में जिक्र किया गया है। कौन कौन से, देखो सबसे पहला नंबर आता है आपका बचत खाता। क्या आता है बच्चों, बचत खाता आता है, ठीक है, ये हमारा हो गया बचत खाता। दूसरा नंबर हमारा आता है, ये होता है आवर्ती खाता। क्या होता है सर, आवर्ती खाता सर, बिल्कुल यहां तक की भी कहानी क्लियर है, आवर्ती खाता। तीसरा नंबर का जो हमारा खाता अकाउंट आता है उसका नाम होता है सावधि जमा खाता। सावधि जमा खाता, सावधि जमा खाता, देखो सावधि खाता। देखो अब इन तीनों के बारे में हम एक एक कर कर समझते हैं कि तीनों है क्या चीज, ठीक है। चलो आ जाओ, बिल्कुल देखो, तो सबसे पहले हम देखते हैं बचत खाता। अब सर ये बचत खाता क्या होता है, देखो सेविंग अकाउंट जिसे हम english में बोलते हैं। तो बचत खाता में क्या होता है, आप कभी भी पैसा जमा कर सकते हो और कभी भी पैसा निकाल पाते हो। इस प्रकार के अकाउंट के लिए हम क्या करते हैं, सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हैं, जहां पर आप क्या करते हो, कभी भी पैसा जमा कर सकते हो और कभी भी पैसा निकाल सकते हो। इसमें कोई भी लिमिटेशन नहीं होती, बाध्यता नहीं होती है कि सर आप इतना ही रुपया जमा करोगे, इससे ज़्यादा या फिर इससे जमा, इससे कम आप जमा नहीं कर सकते, या फिर आप इस पर्टिकुलर डेट के बाद ही आप पैसा निकाल पाओगे, ऐसी इसमें कोई भी बात नहीं होती है। कभी भी पैसा जमा करो और कभी भी पैसा निकालो, ये कौन सा अकाउंट होता है? बचत खाता होता है। कौन सा होता है बच्चों? बचत खाता हुआ है, ठीक है। और बचत खाता में आपको सबसे कम जो ब्याज मिलता है, तीनों अगर मैं खातों के बारे में बात करूं तो सबसे जो आपको कम ब्याज देता है वो बचत खाता ही है। इसका रीजन भी समझ लो। देखो, हम जब पैसे जमा करते हैं तो बैंक वाला क्या करता है, हमारे जमा की गई राशि को, पैसे को वो दूसरे काम पर लगाता है, किसी बड़े बिजनेसमैन को देता है, किसी नेता को देता है या फिर कहीं और पर लगाता है। अब बचत खाता में होता क्या है, बैंक वाला आपके प्रति आश्वस्त नहीं हुआ है कि ये जो आदमी है, जो व्यक्ति है, वो कब पैसा निकाल लेगा। वो क्या है, वो शंका में रहेगा कि ये व्यक्ति जो है कभी भी पैसा निकाल लेगा, तो आपके द्वारा जो जमा की गई राशि है वो उसको बड़े कामों पर नहीं लगाता है, तो उनको प्रॉफिट कम होता है। जब उनको प्रॉफिट कम हो रहा है तो वह आपको ब्याज भी तो कम देगा ना, तो इसीलिए बचत खाता में आपको सबसे जो कम ब्याज मिलता है वो बचत खाता में ही मिलता है। सर बिल्कुल हमने बचत खाता को समझ लिया क्या होता है, इसका एक लाइन में मतलब क्या होता है कि कभी भी पैसा जमा कर दो और कभी भी पैसा निकाल लो, कोई भी बाध्यता नहीं होती है और ब्याज इसमें सबसे कम मिलता है। चलो सर बचत खाता को समझ लिया। फिर हम समझते हैं ये आवर्ती खाता क्या होता है, जिसे हम english में रिकरिंग अकाउंट भी बोलते हैं। देखो अब इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। देखो मान लो कि आपके पिताजी की जो सैलरी है वो बीस हजार रुपए है। कितनी है? बीस हजार रुपए है। अब महीने में क्या होता है, आपके विभिन्न प्रकार के खर्चे होते हैं, आपके पढ़ाई पर खर्चा करते हैं, मकान पर खर्चा करते हैं, खाने पर खर्चा करते हैं, तो पूरा खर्चा हटा देने के बाद लास्ट में उनके पास हर महीने दो हजार रुपए बच जाते हैं। कितना बच जाते हैं भैया? दो हजार रुपए हर महीने उनके पास बच जाते हैं। तो वह क्या करते हैं, आपके पिताजी क्या करेंगे कि हर महीने तो दो हजार रुपये बच रहा है, तो क्यों ना मैं इनको बैंक में जमा करा दूं। तो उनके लिए वो क्या करेंगे, आवर्ती खाता, रिकरिंग अकाउंट ओपन करवाते हैं, जहां पर एक निश्चित राशि को एक निश्चित समय तक जमा किया जाता है। मैंने क्या बोला है, एक निश्चित राशि को एक निश्चित समय तक जमा किया जाता है, यह हमारा कहलाता है आवर्ती खाता। क्या कहलाता है बच्चों? आवर्ती खाता कहलाता है। यहां पर जो आपको ब्याज मिलता है वो बचत खाता से ज्यादा मिलता है। आवर्ती खाता में ब्याज बचत खाता से ज्यादा मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है कि आवर्ती खाता में बचत खाता से ज्यादा आपको ब्याज मिलता है। ठीक है, यहां तक की बात भी क्लियर है सर। तीसरा नंबर में हम आते हैं जो कि है हमारा सावधि जमा खाता। अब ये सावधि जमा खाता क्या है, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट जिसे हम बोलते हैं। देखो अब इसको भी हम एक एग्जांपल से समझते हैं। देखो मान लो कि आपके पास पचास हजार रुपए आया, या फिर आपके घर के पास, या फिर आपके घर वालों किसी के पास पचास हजार रुपए आया, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, उनको लगता है कि ये जो पचास हजार रुपए आया है इनका मुझे पाँच साल, दस साल या फिर पंद्रह साल तक कोई भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तब के केस में वह अपने बैंक में जाता है और उसको फिक्स्ड करा देता है, मतलब कि एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा कर दिया जाता है। एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा कर दिया जाता है, तो वह कौन सा अकाउंट होता है? आपका सावधि जमा खाता होता है। यहां पर आप कभी भी पैसा निकाल लो, कभी भी जमा कर दो, ऐसा नहीं होने वाला है। ये सब सिर्फ और सिर्फ होता है बचत खाता में। सावधि जमा खाते में एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा कर दिया जाता है। अब यहां पर क्या होता है पता है, बैंक वाले को पता है कि आप पांच साल या फिर दस साल के लिए पैसे को नहीं निकालने वाले हो। इस केस में आपके जमा की गई राशि को वो बड़े कामों में लगाता है, किसी बड़े बिजनेसमैन को देता है, बड़े जगहों पर लगाता है, तो इस केस में उनको ज़्यादा अमाउंट मिलता है, ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो उनको ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो वो आपको ब्याज भी सबसे ज़्यादा देने वाला है। तो तीनों अगर हम खाते के बारे में बात करेंगे, तीनों अकाउंट्स के बारे में बात करेंगे, तो सबसे जो ज़्यादा आपको ब्याज देने वाला अकाउंट है वो कौन है? सावधि जमा खाता है। सावधि जमा खाता में आपको सबसे ज़्यादा जो ब्याज मिलता है, सबसे कम पूछ लिया जाएगा तो सबसे कम आपको मिलता है बचत खाता में, उसके बाद मिलता है आपको आवर्ती खाता में, और सबसे ज़्यादा जो ब्याज मिलता है वो आपका सावधि जमा खाता में आपको ब्याज मिलता है। सर हमने तीनों खातों के बारे में अच्छे से समझ लिया, एक बार रिवीजन कर लेते हैं। देखो बचत खाता में क्या होता है, कभी भी जमा कर दो, कभी भी निकालो, कोई भी इसमें लिमिटेशन नहीं होता कि इतना रुपया ही जमा करना है या फिर इतने दिन के लिए ही जमा करना है, ऐसा कोई भी इसमें लिमिटेशन नहीं होती है। इसमें ब्याज भी कम मिलता है, बचत खाता का प्रकार हो गया। सेकंड हमने क्या पढ़ा, आवर्ती खाता। यहां पर हर महीने हर महीने आपको जमा करना होता है, एक निश्चित राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा किया जाता है और इसमें आपको ब्याज ज्यादा मिलता है बचत खाता की तुलना, ठीक है। फिर हमने पढ़ा हुआ है सावधि जमा खाता। सावधि जमा खाता में एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा कर दिया जाता है। निश्चित समय तक बोलेंगे तो आवर्ती खाता में, और एक निश्चित समय के लिए फिक्स करा देगा तो वो होता है सावधि जमा खाता, ठीक है। सावधि जमा खाता में सबसे ज्यादा आपको ब्याज दिया जाता है बैंक के द्वारा। बिल्कुल सर, तीनों को हमने समझ लिया। अब क्या होता है, इन तीनों खातों से ही संबंधित आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, दो अंक पूछते हैं। यहां से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि एक एक नंबर के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में रहेंगे। बिल्कुल, अब उन प्रश्नों को करने वाले हैं कि सर आपके एग्जाम में प्रश्न कैसे आएंगे। बिल्कुल, तो चलिए अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा पहला नंबर का क्वेश्चन, बहुत ही खूबसूरत सा। देखो आ जाओ, देखो कुछ दम नहीं इस क्वेश्चन में, कुछ भी दम नहीं है। क्या बोला गया है, कुल ब्याज बराबर P into R divided by hundred into one upon twelve, फिर ब्रैकेट में क्या दिया हुआ N N plus one divided by two. निम्न में से खाते में ब्याज की गणना का सूत्र है। देखो बच्चों, तो इस फॉर्मूले का हम आगे नेक्स्ट जब हम क्लास पढ़ेंगे ना आवर्ती जमा खाता और सावधि जमा खाता के संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करना, तो इस फॉर्मूले का मैं यूज करने वाला हूं। ये जो आपको कुल ब्याज का आपको सूत्र दिख रहा है यह आवर्ती खाता के संबंधित है। तो आवर्ती जमा खाता में सबसे संबंधित जब भी आपको ब्याज की गणना करना रहेगा, आवर्ती जमा खाता में जब भी आपको ब्याज की गणना करना रहा तो आप इस फॉर्मूले का यूज करने वाले हो, P into R divided by hundred into one by twelve, फिर ब्रैकेट में क्या है N N plus one divided by two. ये है हमारा आवर्ती जमा खाता से संबंधित ब्याज की गणना करने के लिए आवश्यक सूत्र। तो आपका ऑप्शन नंबर अ सही हो जाएगा, आवर्ती खाता इसका सही जवाब हो जाएगा। बिल्कुल सर, यह हमारा आंसर हो जाएगा जो कि आपको एक में एक अंक दिलाने वाले। बिल्कुल तो चलिए अब हम बढ़ना चाहेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देख लीजिए क्या बोला है, आ जाओ। Most important question, five star लगा के रखना सबको, ठीक है, आ जाओ। क्या बोला गया है, देखो क्या बोला गया है, यदि सावधि जमा खाता में ब्याज की जो गणना है वो छमाही आधार पर की जाती है तो वार्षिक दर को लिया जाना चाहिए। इस क्वेश्चन में मैं आपको चार क्वेश्चन का दम है, इस प्रश्न में मैं आपको चार प्रश्न समझाने वाला हूं। कैसे देखो, बोला गया कि सावधि जमा खाते में ब्याज की जो गणना करना है वह छमाही करना है, यानी कि हर छह महीने में ब्याज की गणना करना है। मैंने क्या बोला, हर छह महीने में आपको ब्याज की करना पड़ेगा गणना। अब देखो इस केस में क्या होगा, हमें पता है कि एक वर्ष में, एक वर्ष में बारह महीने होते हैं, एक वर्ष बराबर क्या होता है, बारह महीने बारह माह के बराबर होता है। अब यहां पर ब्याज की गणना हमें कैसे करना है, छह माही करना है। तो अगर यहां पर आपको समय पूछ लिया जाएगा, समय पूछ लिया जाएगा तो समय आपको बताना है। अगर छह माही करेंगे तो क्या होगा, देखो एक साल में बारह महीने तो कितने छह माही हो जाएंगे, दो छह माही हो जाएंगे, तो समय हो जाएगा डबल। समय क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। समय क्या हो जाएगा बच्चों, दो गुना हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन अच्छे से सुनना, समय क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, और दर जो है, दर जो है वो हो जाएगा आधा। क्या हो जाएगा, मैंने बोला समय हो जाएगा दो गुना, समय हो जाएगा दो गुना, और दर जो है वो आधा हो जाएगा, आधा हो जाएगा, या फिर हम इसको बोल सकते हैं एक बटा दो भी बोल सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहां पर देखो हमने क्या सीख लिया है, जब सावधि जमा खाता में ब्याज की गणना छमाही करना है तो हमें समय को कर देना है डबल और दर को कर देना है आधा। यहां तक की बात क्लियर है क्या? मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, इसी का हम आगे यूज करने वाले हैं, बहुत ज्यादा यूज करने वाले हैं। अंडरलाइन करके रखें इसको, अंडरलाइन फाइव स्टार। मैं एक बार और बता देता हूं, जब ब्याज की गणना हम छह माही करेंगे तो समय को करेंगे डबल और दर को करेंगे क्या, आधा कर देंगे। बिल्कुल सर सही जवाब हो जाएगा। देखो दो प्रश्न का मैंने उत्तर दे दिया। देखो तीसरा नंबर का, तीसरा नंबर का यहां पर अगर पूछ लेता है छमाही की जगह तिमाही, छमाही की जगह अब आपको दे दिया तिमाही सर, बिल्कुल। अब बताओ यदि सावधि जमा खाता में ब्याज की जो गणना है हमें तिमाही आधार पर की जाती है तो वार्षिक दर को लिया जाना चाहिए। यहां पर दर पूछा गया था तो मैं आपको समय भी निकाल कर बता दूं। देखो ये था छह माही के लिए, छह माही के लिए, छह माही के लिए, बिल्कुल इसको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं तिमाही के लिए, बिल्कुल इधर देखो तिमाही के लिए, तिमाही के लिए, ठीक है। चलिए तो मुझे बताओ कि एक वर्ष बराबर कितना माह होता है? एक वर्ष बराबर होता है बारह माह, बारह महीने होता है। ये सर हमें अच्छे से मालूम है कि एक साल में बारह महीने होता है। अब हमें ब्याज की जो गणना करना है वो तिमाही करना है, हर तीन तीन महीने में करना है। तो एक साल में कितने तिमाही हो जाएंगे? बारह को तीन से भाग दे दो चार, क्या हो जाएगा चार। तो यहां पर अब आपको समय पूछ लेगा, समय पूछ लेगा तो आप क्या करोगे, चार गुना करोगे। समय हो जाएगा ये चार गुना, समय क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। कब के किसमें, जब ब्याज की गणना हम करेंगे तिमाही करेंगे, ठीक है सर, बिल्कुल जवाब। अब दर क्या हो जाएगा, तो दर जो है वो एक चौथाई हो जाता है। इस लाइन को अंडरलाइन करके चलना बच्चों कि जो दर है वो एक चौथाई या फिर एक बटा चार हो जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन मैंने यहां पर लगा दिया है, फाइव स्टार लगा के रखना दोनों बातों को, ठीक है। चलो हमने क्या क्या समझा है वहां पर, तो अगर सावधि जमा खाता में ब्याज की गणना हमें छमाही करना है तो हम क्या करेंगे, समय को कर देंगे डबल और हम दर को कर देंगे आधा। बिल्कुल सर। फिर यदि बोल देगा कि सावधि जमा खाता में ब्याज की गणना तिमाही करो, तो तिमाही के लिए हम क्या करेंगे, समय को कर देंगे चार गुना और दर को कर देंगे हम एक चौथा, यानी कि एक बटा चार, यानी कि चार से उसको कर देंगे भाग। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी क्लियर है। अब इस प्रश्न में हमें पूछा क्या गया था, यदि सावधि जमा खाता में ब्याज की जो गणना है वह छमाही आधार पर की जाती है तो वार्षिक दर को लिया जाना चाहिए। तो वार्षिक दर को कैसे लेंगे, छमाही है तो हम कर देंगे आधा। अब आधा कहां पर दिया गया, देखो आधा, आधा यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा। इसी की जगह वार्षिक दर ना पूछकर आपको पूछ लेता समय, समय पूछ लेता तो समय आप क्या निकालते हो, तो समय का कर देते डबल। कब के केस में, जब ब्याज की गणना हम करेंगे छमाही, तो समय पूछ लेता तो आपका ऑप्शन नंबर अ आपका सही जवाब हो जाता। अब छमाही की जगह तिमाही करके आपको वार्षिक दर पूछ लिया जाएगा तो आपका वार्षिक दर हो जाएगा एक चौथाई या फिर एक बटा चार, या फिर समय पूछ लेगा तो समय का हम कर देते हैं चार से गुना। यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है का। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रश्न क्रमांक दो। बिल्कुल एक प्रश्न आपको हर एक सेट में पूछने को देखने के लिए मिलने वाला, तो इसको अच्छे से समझ लेना बिल्कुल। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और अगला जो हमारा प्रश्न क्रमांक, प्रश्न क्रमांक तीन, ये आपके एक चीज बना, देखो कुछ भी दम नहीं इसमें। अब भी तो मैंने इस प्रश्न को बताया था भैया, अब भी तो बताया था। क्या बोल दिया गया है, यदि सावधि जमा खाते में ब्याज की गणना तिमाही करना है, क्या करना, तिमाही करना है, तो तिमाही के लिए मैंने बताया हुआ था कि तिमाही के लिए क्या करेंगे, तिमाही के लिए समय जो होता है, समय जो होता है वो चार गुना हो जाता है, समय जो होता है वह चार गुना हो जाता है, और दर जो होता है वह एक चौथाई हो जाता है। क्या होता है, एक चौथाई हो जाता है, यानी कि हम दर को, दर को क्या करेंगे, चार से भाग दे देंगे। ठीक है बच्चों, तो यहां पर आप देख लीजिए कि एक चौथाई कहां पर दिया गया, आपका ऑप्शन नंबर ब सही जवाब हो जाएगा, एक चौथाई हो जाएगा। अब इसी जगह क्या बोलता है, आपको दे दिया जाएगा 20% क्या है, वार्षिक है, 20% क्या है, वार्षिक है। आपको जो ब्याज की गणना करना है वह तिमाही करना है, तब यहां पर आपको दर बताना रहेगा। तो दर बताने के लिए क्या करोगे, इसका आप निकालोगे एक चौथाई हिस्सा, यानी कि चार से करोगे भाग, यानी कि यहां पर आ जाएगा 5%। क्या हो जाएगा, 5% हो जाएगा। समय पूछता और यहां पर मान लेते हो कि एक वर्ष के लिए दिया गया है, तो यहां पर समय, समय क्या हो जाता है, इस एक वर्ष को हम चार से गुणा करते तो यहां पर हो जाता है ये चार तिमाही, चार तिमाही, यानी कि एक साल में कितने तिमाही, तो चार तिमाही, और प्रतिशत हो जाता है पांच प्रतिशत तिमाही, पांच प्रतिशत तिमाही हो जाता। तो एक ही क्वेश्चन इसको समझ कर नहीं चलना, एक क्वेश्चन में मैं आपको कई प्रकार के प्रश्न बनाकर बता रहा हूं, कैसे कैसे प्रश्न बन सकते हैं इसके बारे में भी मैं बताते हुए चल रहा हूं। बिल्कुल प्रश्नों को नहीं रटना है, हमें कॉन्सेप्टों को सीखना है। चलो अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कुछ नहीं रखा, कक्षा छठवीं का सवाल है, छठवीं का। आ जाओ देखो, 18 माह में अर्धवार्षिकों की संख्या होगी, क्या पूछ लिया गया है, क्या पूछ लिया है, 18 माह में अर्धवार्षिकों की संख्या। तो 18 माह को आप क्या करोगे, इसको हम क्या करेंगे, छह माह बोला गया था ना, तो डायरेक्ट निकालने का फॉर्मेट, डायरेक्ट निकालने का फॉर्मेट क्या है पूछा गया, 18 माह में कितने अर्धवार्षिक, तो अर्धवार्षिक के लिए आप क्या करोगे, 6 से इसको भाग दे दो, छह तीन अट्ठारह, छह तीन अट्ठारह, यानी कि 18 माह में कितने अर्धवार्षिक हो जाएंगे, 3 अर्धवार्षिक हो जाएंगे। आपका ऑप्शन नंबर सा आपका सही जवाब हो जाएगा। इसी जगह पूछ लेता कि 18 माह में कितने तिमाही हैं, कितने तिमाहियों की संख्या होगी। मैं क्या बोल रहा हूं कि 18 महीनों में कितने तिमाहियों की संख्या होगी, तो 18 को लिखते हैं और हमें पता कि एक साल में कितने 4 तिमाही होते हैं, कितने 4 तिमाही होते हैं एक साल में, तीन, अ, चा, चार तिमाही होते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तिमाही, तिमाही के लिए इसको दे देते 3 से भाग, यानी कि छह तिया अट्ठारह, छह तिया अट्ठारह। अगर पूछ लेता कि 18 माह में कितने तिमाही होंगे तो आपका जवाब होना चाहिए था अच्छा है, बिल्कुल। तो एक प्रश्न मान कर नहीं चलना, इसको 2-3 प्रश्न मान कर चलना, एकदम कॉन्सेप्ट को सीख लेना, बिल्कुल सर बिल्कुल। चलो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और अगला जो हमारा क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक 5, देखो क्या बोला गया, देखो क्या बोला गया यहाँ पर, चलो इसको समझते हैं, आ जाओ। देखो, देय आयकर 2000 रुपए पर शिक्षा उपकर 3% की दर से होगा, यानी कि हमें 2000 रुपए का, 2000 रुपए का 3% बताना है। बिल्कुल बता देंगे सर, 3% बता देंगे। देखो क्या करेंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो निपट गया, तो हमें क्या मिला, 20 गुना तीन बराबर साठ रुपए, बराबर साठ रुपए। तो देय आयकर 2000 रुपए का शिक्षा उपकर 3% की दर से 60 रुपए बनता है। कितना रुपए बनता है, 60 रुपए बनता है। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 10, 60 रुपए, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी जगह आपको अगर अब बोल देगा कि 4000 रुपए का शिक्षा उपकर कितना होगा, तो आप 4000 रुपए का क्या निकाल दोगे, 3% निकालोगे। बिल्कुल सर, यहां से दो जीरो, यहां से दो जीरो कैंसल, 40 का गुणा करेंगे 3 से तो ये हो जाएगा 120 रुपए। तो चार हजार रुपए का, चार हजार रुपए का शिक्षा उपकर 3% की दर से 120 रुपए हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन मान कर नहीं चलना, इससे कई प्रश्न बन सकते हैं, बस डेटा को बदल दिया जाएगा, डेटा को बदल दिया जाएगा और आपका प्रश्न बदल जाएगा, लेकिन सॉल्व करने का तरीका वो एज इट इज होने वाला। बिल्कुल सर, चलो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देख लो क्या है। और ये पूछा गया था छत्तीसगढ़ 2022 सेट ए, बिल्कुल देखो उड़ा देंगे इसको, कुछ नहीं इसमें कुछ भी नहीं रखा है। हाँ, जिस राशि पर ब्याज की गणना की जाती है उसे मूलधन कहते हैं। यहाँ पर सत्य या फिर असत्य बताना है। तो जिस राशि पर ब्याज की गणना की जाती है उसे मूलधन ही कहते हैं। तो यह दिया गया कथन क्या है, सत्य है। क्या है बच्चों, सत्य है, सत्य है, बिल्कुल ट्रू है, ये बिल्कुल ट्रू है कि जिस राशि पर हम ब्याज की गणना करते हैं वो क्या कहलाता है हमारा, सत्य, मूलधन कहलाता है। ये हमारा जो स्टेटमेंट दिया गया था बिल्कुल सत्य है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और यह रहा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बिल्कुल आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलने वाला है कि बोला गया है कि वित्तीय वर्ष जो है वो 1 अप्रैल से प्रारंभ होकर 31 मार्च तक समाप्त होता है। बिल्कुल सर, ये सही स्टेटमेंट है आपका, ट्रू स्टेटमेंट होने वाला है कि वित्तीय वर्ष जो है, जो वित्तीय वर्ष है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है, 1 अप्रैल से प्रारंभ होकर 31 मार्च तक समाप्त होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन मैंने यहाँ पर लिख दिया है। खाली स्थान में भी इसको पूछा जा सकता है, ठीक है, या फिर सही जोड़ी मिलाइए में भी इसको पूछा जा सकता है। तो वित्तीय वर्ष जो है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है, ये हमें पता होना चाहिए। पूछा कब गया था? छत्तीसगढ़ 2020 सेट बी में पूछा गया था। बिल्कुल सर, चलो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। बिल्कुल देखो, यदि बैंकों में एक निश्चित समय के लिए एक मुश्त राशि, क्या पूछिएगा, एक मुश्त, अभी मैंने बताया था इसके बारे में, एक मुश्त एक निश्चित समय के लिए जमा किया जाता है तो वह कौन सा खाता होता है? सावधि जमा खाता होता है। एक मुश्त जमा की जाती है तो उसे सावधि जमा खाता। अब भी तो मैंने इसके बारे में चर्चा किया हुआ था भाई, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, छत्तीसगढ़ 2018 सेट ए में पूछा गया था। तो एक मुश्त राशि को एक निश्चित समय के लिए जमा किया जाता है, ये कौन सा खाता होता है? सावधि जमा खाता होता है। ये हमारा आंसर होना चाहिए। बिल्कुल सर, चलो अब ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देखो, शिक्षा उपकर खाली स्थान पर लगता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। शिक्षा उपकर जो है वो देय आयकर पर लगता है। किस पर? देय आयकर पर लगता है। ये लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। शिक्षा जो उपकर है वो देय आयकर पर लगता है और कितना प्रतिशत लगता है? तो 3% लगता है। कितना? 3% लगता है। देख लो, शिक्षा उपकर देय आयकर पर लगता है और कितना प्रतिशत? 3% लगता है। बिल्कुल सर, सही जवाब हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ लिया गया है? शिक्षा उपकर खाली स्थान प्रतिशत लगाया जाता है। तो अब भी तो मैंने बताया ना कि जो शिक्षा उपकर है वो 3% लगाया जाता है, तो हमारा हो जाएगा 3% सही जवाब हो जाएगा। बिल्कुल सर, चलो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखो, हाँ, प्रश्न क्रमांक 11, आयकर विभाग द्वारा प्रत्येक व्यक्ति या फिर संस्था या फिर कंपनी को एक पहचान संख्या दी जाती है, उसे कहते हैं, उसे हम कहते हैं पैन कहते हैं। इसी को हम बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं स्थायी। पी का मतलब होता है परमानेंट, परमानेंट का मतलब होता है स्थायी। ए का मतलब होता है अकाउंट या फिर खाता, ठीक है, स्थायी खाता। एन का मतलब होता है नंबर, और नंबर को english में हम हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो ये होता है संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर पैन का फुल फॉर्म भी आपको पूछ लिया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन मैंने बता दिया कि पैन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि स्थायी खाता संख्या। तो आयकर विभाग द्वारा प्रत्येक व्यक्ति, संस्था या फिर व्यक्ति को एक पहचान संख्या दी जाती है, उसे हम कहते हैं पैन कहते हैं, या फिर स्थायी खाता संख्या, परमानेंट अकाउंट नंबर जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा सही जवाब होने वाला प्रश्न क्रमांक 11, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, सेवन स्टार इसको, सेवन स्टार। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देख लो क्या पूछ लिया गया, किसी व्यक्ति के सभी साधनों से प्राप्त आय पर जो कर लगाया जाता है उसे आयकर कहते हैं। क्या कहते हैं? आयकर कहते हैं। ये हो चुका हमारा आयकर। बिल्कुल ये हमारा सही जवाब हो जाएगा कि किसी व्यक्ति के सभी साधनों से प्राप्त आय पर जो कर लगाया जाता है वो हमारा कहलाता है आयकर। और ये पूछा गया था छत्तीसगढ़ 2019 सेट बी में ये क्वेश्चन पूछा गया था। बिल्कुल सर, ये हमारा हो जाएगा इसका आंसर। बिल्कुल, चलो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और ये रहा, नहीं बस खत्म। तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, अगर मैं पीवाईक्यूज की बात करूं तो मैंने आपको 12 प्रश्न करा दिए हैं। 12 प्रश्न नहीं है ये, 12 प्रश्न के अलावा मैंने बीच-बीच में और आपको बहुत सारे प्रश्न भी बताए हुए थे। सबको एक-एक चीजों को नोट डाउन करते हुए चलना है। तो 12 प्रश्न नहीं है, मैंने आपको लगभग 20 से 25 प्रश्न बता दिए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज के इस क्लास को हम यहीं पर खत्म करना चाहेंगे। आज के इस क्लास में हमने बेसिक कॉन्सेप्टों को सीखा है और साथ ही साथ हमने, हमने एक नंबर वाले क्वेश्चन की भी तैयारी कर लिया है। अगर बच्चों वीडियो अच्छा लगा होगा तो बिल्कुल लाइक करना, कमेंट करना और दोस्तों तक शेयर करना है। मैं मिलूंगा इसके पार्ट नंबर 2 पर, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।